दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपने अगर software कर रखे हैं, काफी लोगों ने मुझे बोला और resume भी बेशते हैं, उसमें दिखाते हैं कि सर यह मैंने यह software कर रखे हैं, और मुझे यह यह चीजों का knowledge भी है, फिर भी मेरा job नहीं लग रहा है, तो क्यों न हेलो प्रेंट्स, वेल्कम बैक इन माई टूतर, दोस्तों मैं हूँ अगास पांडे और आप देख रहे हैं, यह उनिक सिभी लैन मेक योर्सेल्फ यूनिक, दोस्तों आप सब कई जिगों पर अप्लाई कर रहे हैं, कुछ लोगों ने मेरे पास भी अप्लाई किया, और ता प्रेंट्स उनको पता है, यानि उनको AutoCAD भी पता है, Google SketchUp भी पता है, कुछ लोगों को ETAB पता है, कुछ लोगों स्टैट्रों पता है, और उसके बाद भी उनकी सीवी सॉल्ट लिस्ट नहीं हो रही है, मैं थोड़ी जर सोचता रहा कि यार इनके पास तो 8-8 स्किल है, सा मैंने सुचा कि क्योंने एक वीडियो बना के आपको बताता हूँ, आपने जो मुझे धेर सारे अपलाई किये थे, जौब के लिए, उसके बाद मेरा क्या रिजल्ट है, मैं क्यों किसको नहीं कर पाया, एक दो लोग जो भी सेलेट हुए उनको पता है, लेकिन बाकी लोग स अच्छी लगे कि मैं आपको रिजूम अगवाल मूंगा, आपका प्रोफाइल अगर अच्छी लगा, कोईसे तो मेरे इमिल आइड आप डिस्कुशन मॉक्स में लेके आप इसको महापे मेल भी कर सकते हो, अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी लगे तो डेफिनेटली मैं प्रियागराच वाले जो हैं उनके लिए अच्छा रहेगा क्योंकि लोकल है, तो वहाँ से आप जल्दी से जल्दी सेलेट हो सकते हो, तो ओपनिंग है मार्केट में, ऐसारी एक ओपनिंग नहीं है, क्योंकि अभी जैसे कि अभी सिविल इंजिनेर है, वो हरे काम कर ले रह सिविल का एक logo लगा लिए, मैंन सिविल का ही काम करण हो, सिविल प्लस IT mix करके आप काम को कर सकते हो, आपको समझना है कि मैने इतने software पहें दोती सीख रखें, इसके बाद भी मेरी CB sortlist क्यों नहीं हो रही है, CB इसले ओतल्स नहीं हो प्रणा हैं, तो यह नहीं देखा कि कौ क्यों सी पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर रहे हो यानि अगर वो इस ट्रॉट्चर की पोजीशन थी तो फिर आपको रेविट और इसकेचप और इसकेचप और इसकेचप और थीडस इस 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 आपको रिक्वार्मेंट के हिसाब से अपनी सीवी को सेट करना पड़ेगा ऐसे सॉफ्टर मत डालो जिनका कोई भी यूज नहीं है सामने वाली रिक्वार्मेंट कंपनी में और साथ इसाथ दूसरी चीज चलो आपने सॉफ्टर डाल दिया कोई इग्नूर कर दिया दूसरी चीज आपको देखना है कि क्या मुझे सच में वो सॉफ्टर आता है मैंने आपको बताया था कि आटोकेट इतना अगर आपको आता है तो समझ आ आई बटन पर की वीडियो लगा है उसमें देख लेना आपको पता चल जाएगा कि आपको कितना AutoCAD आता है जरूरी यह है कि AutoCAD लिखने से पढ़े आप AutoCAD की हर एक चीज को प्रिपेर कर लो उसके बाद अब मैं बात करूंगा दूसरे सॉफटरे लेक इस्टैट प्रो इस्टैट प्रो के लिए मैंने अच्छे से नहीं आती है अगर स्टैट प्रो आपने सीखा तो आप मैनुल डिजाइन क्यों नहीं कर पारे हो सब्सक्राइब कैसे चलाते हैं बहीं या इड़ चलाना अगर सीखना हो था आई-स्पूल आले बच्चों का हम लोग हायर कर लेते ना इड़ चलाना नहीं है इटेप पे डिजाइन करना है उस पे मास्वर्च लगाना है स्टैटिक इनासिस डैनमीक इनासिस करना है और फिर देखना है कितनी कम रेनफोर्समेंट में कितनी अच्छा डिजाइन कर सकते हो कितना कम डिफलेक्शन आया आपके स्ट्रॉक्चर में यह चीज समझनी होती है तो सेलेक्शन नहीं होता यार इसलिए मैं बोलूंगा कि अगर आप सामने वाले की रिक्वार्मेंट देख रहे हैं उसको केवल दो या तीन सौफटेट चाहिए तो आपके उतना ही अपने रिजुमें में एडिट करो और रिजुमें में एक चीज और एडिट करो जो या पाउटो करें स्टैन्पट जो भी आपने सीखाय करते हो उसके बाद एक नीचे स्पोल्ड बनाओ सब्जेक्ट या मेजर सब्जेक्ट नॉलेज उसमें आप जरूर लिखो आर सीसी सोम या अगर आपको क्यों आर सीसी उसके साथ ही साथ आईयस एट सवंटीफाइड आ और बाहर से कुछेगा ही नहीं आपके रीजोम में से ही साथियोम से ही पूछे वह कशन करता है पता है पता है कब या कोई भी फाल्तू का दिमाग नहीं लगाना चाहता है सब्सक्राइब करें तो इतना तो सोचने की जरूरत नहीं कि उनको यह चीद नहीं आता हो तो बाहर से पूछेंगे बिल्कुल भी नहीं अभी पीछे एक मेरा इंटर्वी हुआ पुस्कों से 3,4 दिन पहले उसमें उन्होंने पूछा कि आपको कौन सा शॉप्टेर रच करो कितना आता है तो अपको स्याट अपना लेबल चेक को पता होता है कि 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 प्र दिये कुछ पाइप आउड वॉटा फॉट दिये कुछ पा यह एक सॉफ़ट्या के जोॉधे बनाया कि मुझे कई उव लोग के वर्ल एक्टी परसेंट आता है यामुझे 20 परसेंट एक्स्टा जो है उभी खुद भी नहीं आता है उन्हों को ही 20 पर्सेंट नहीं आ रहा है मेंस को भी परफेक्ट नहीं है काडिया सौफटेर में उन्होंने बोला हमारी टीम थी तो कुछ मडूल टीम ने डिजन किया है तो साहद बुझे चीज नहीं आ रही थी इसलिए मैं असेट करता हूं कि उनको क्यों 80% आता है तो सोचिए जब उनको 80% आ रहा है तो no one is perfect life की प कुछ सीच या झानेल चीए प्रजंट के कंसे करते हैं प्रजंट के किसे लगाते हैं फैक्टर कैसे लगाते हैं तो प्लीज मेरा सिर्फ इतना है काड़ जसे अऐनल लगा रहे गो इतने यह नहीं ज्येदा प्रइषर अच्छी नियों आपको निगाल दो और मेशर सब्झ में और से कुछिन आपको डिसकस करना चाहूंगे जब कोई इंटर्वियर पूछता है कि विच वाली जब फेवरेट सब्जेक्ट तो कमपनी रगती है बिल्डिंग स्ट्रेक्चर की और आप बोल देते हैं और ट्रांसपोर्टेशन और सामने वाला इंजीनियर है उसको ट्र अगर आपको अपना पड़ेगा तब ही आपकी सीवी जब लिस्ट होनी का चांस 80%-90% हो जाएगा वीडियो मेरे कैसे लगे आपको यह सजेशन जो भी हैं अगर आपको अच्छे लगते हैं यह सारे सजेशन जो भी इनर साइट के सजेशन है मैं आप तक लिए आनिकोसिस क क्योंकि आज की टाइम में यह सारी चीजेशन लोगों को नहीं बताए जा रही है जो ही बता है वो इतना ज्यादा फी ले रहे हैं कि आप तक को पहुंचाना पॉसिबल नहीं होता तो मैंने इस चीश को स्टार्ट किया है तो आप मुझे सपोर्ट जरूर करो क्योंकि सपो इस नहीं है कि सब कोई परफेक्ट होता है मैं खुद भी टेनी करता हूं जो मैं सीख रहा हूं मैं आपको सीखाँगा बट उसमें आपके साहिओं की जरू होते हैं तो आप नीचे मुझे कमेंट करना कि हंजी सर आप अच्छा कर रहे हैं जैसे भी कर रहा हूं आपको करना मुझे आपसे कुछ बाते करनी हैं तो नीचे कमेंट करना और फिर मैं आपसे बात करूंगा जो भी है जहां से भी आगरा हो सकता आप देखते जिएगा कि मैं यहां से हूँ और यह मेरा मोई लंबर है तो मैं उससे बात करना चाहता हूं और यह बहुत जरूरी है तो झाल झाल झाल